हाई दियार फ्रेंज, कैसे हो आप साब? I hope आप साब बढ़िया होंगे फ्रेंज, बहुत लोग का एक प्रोपलेम आता है शायद और मेरे को दो-तिन भाई ने कोमेंट किया और इंस्टाग्राम में भी बता है कि इस तरह का प्रोपलेम मेरा भी आता है जैसे कि आप WhatsApp चैट करते हैं तो मैं आप लोग को दिखा देता हूँ जैसे कि आप लोग WhatsApp चैट करते हैं किसी की साथ तो उस टाइम क्या होता है कि मैं दिखा देता हूँ किस तरह का प्रॉब्लम आप लोग को फेस करना पड़ता है तो जैसे मैं WhatsApp चैट के उपर क्लिक किया, क्लिक काने के बाद जो ये voice मतलब आप बोल जो टाइपिंग करेंगे, मतलब नहीं होता है, किस तरह का एरूर्स होता है मैं आप लोगो को दिखा देता हूँ, जैसे मैं यहां क्लिक किया, क्लिक क lleakने कि बाद देख सकते, canto connect to google at the moment इस तरह का problem आता है मैं फिर से आगें आपको दिखाता हूँ देख सकते हैं इस तरह का problem show होता है मैं आगें आप लोग को दिखा देता हो ताकि आप लोगो अच्छे से दिखाई दे तो मैं जैसे यहाँ किलिक किया देख सकते canto contact google at the moment इस तरह का problem बताता है तो अभी आप लोग इस problem को कैसे solution करेंगे solution करना बहुत ही easy है just आप लोग मेरा वीडियो को पुरा end तक देखो और 100% solution कर लो तो friends वीडियो शुरू करने से पहले एक ही request है आप लोगो अभी तक मेरे YouTube चैनल सस्क्राइब ने के तो सस्क्राइब कर लो साथ में एक बेल इकन आएगा उसको भी डबा दो क्योंकि मैं इसी तरह का helpful वीडियो अपलोड करते रहता हूँ तो friends सबसे पहले आपको करना क्या है आपको simply यहाँ से ब्याग आना है जैसे आप लोग यहाँ से ब्याग आएगे आने के बाद आपका mobile की settings के अंदर जाना है जैसे के आपका settings यह है settings के अंदर आने की बाद guys आपको करना क्या है नीचे की तरह आपको scroll डान करना है और यहाँ एक option मिलेगा additional settings इसके उपर आपको click करना है जैसे इसके उपर click करेंगे guys तो इस तरह का आपका settings पागरा देखने को मिलेगा उसके बाद guys आता है इधा language and input इसके उपर आपको click करना है click करने के बाद इधा एक option मिलेगा current keyword इसके उपर आपको click करना है जैसे click करेंगे choose keyword keyword आपको click करना है जैसे click करेंगे guys तो इस तरह का आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ देखिए आप लोग का किस तरह का problem की वाज़े से यह मतलब problem show होता है तो इधर देखिए google voice typing इसका जो option है वो off है तो आपको simply क्या करना है इस problem को solution करने के just इसको enable कर देना है जैसे आप enable करेंगे simply ok करना है तो यह enable हो जाएगा उसके बाद आपको और एक settings देख लेना है वो क्या है मैं आप लोग को बताता हूँ जैसे कि आपका इधर आके search करना है आपका settings की अंदर जैसे कि gboot तो जैसे gboot आप link देंगे इस तरह का आजाएगा उसके बाद आपको simply click करना है click करने के बाद आपको इधर आना निच्चे की तरह और इधर है voice tapping इसके उपर आपको click करने और जस्ट इसको आप enable कर देना है जैसे enable कर देंगे आपको just agree बगरा कर देना है यह सब आपको करने की बाद आपका जो settings है वो हो जाएगा तो आपको simply आप लोग को दिखाता हो जाके तो मैं जैसे उस number की अंदर आया और सब के अंदर और simply मैं type करता हो और देखता हो होता कि देखिए guys आपी मेरा यह जो problem है वो solution हो गया देख सकते हैं आप लोग typing भी हो रहा है यहां तो इसी तरह का आप लोग का जो problem है वो 100% आप लोग solution कर सकते हैं So friends I hope आप लोग को वीडियो आच लगा वीडियो आच लगा तो यार शेयर करो लाइक करो और मेरा चैनल सस्क्राइब नहीं कि तो सस्क्राइब कर दो